बही मान गए प्रशांसर आपको, बिलकुल पीक पल अगर दिल दोड़ा आपने, पूरी मूवी में वेट करता रहा कि कब सालार रश्यन आर्मी से भीड़ेगा, और जैसे ही लगा endgame चालू होने वाला है, वैसे ही मूवी ओवर, लेकिन कुछ भी कहो, मूवी थी तो next level, क्यो भाई ये बात सरासर गलत है, जिसे प्रूव करने के लिए मेरे पास दो पॉइंट्स है, पहला तो अगर धरा and देवा एक जैसे दिखते, तो खांसर में देवा के आते ही तहशत मत जाती, ये बोलते होए कि धरा वापस आ गया, क्या धरा जिन्दा है करके, second प्रूव ये ह कि अगर देवा एं धरा एक जैसे दिखते, तो देवा की मा उसे वापस खांसर जाने ही नहीं देती, क्योंकि उसे मालूम था कि खांसर में उसके पती के साथ क्या हुआ था, और अगर किसी ने देवा को धरा समझ लिया, तो उससे ऐसे ही मार देते, तो भला देवा की मा उ आतंग के बारे में कैसे पता और जो expression देवा की माने दिये थे उससे साफ था कि उसने अपने सामने देवा को खून की नदिया बहाते हुए देखा है क्योंकि भाई देवा की माने सच में देवा को खून की नदिया बहाते हुए देखा है कैसे वो मैं बताता हूं हमें पता है देवा की मा को उसके अग्रिंज शियूस करेगा और देवा अपनी मा को बचाने के लिए ना जाने कितनी लोगों की जान लेगा और मजबुरन वर्दा को भी राजमनर का डिसिजन मानना पड़ेगा क्योंकि वर्दा को खांजार का राजा बनना है और शायद इसी वज़े से देवा अन वर्दा की दुश्मनी चालो होगी और जहा तक प्रिश्ने कांद की बात है तो जरूर वो देवा हो और उसकी मा की मदद करेगा खांजार से बच कर निकलने में अब वो उसकी मदद क्यों करेगा और मेरी इस थियोरी में कितना दम है वो तो समय आने पर ही बदा चलेगा लेकिन असली दम किसम है वो सालार के कलेक्शन्स ने बता दिया है क्योंकि मूवी बहुत जल्द वर्ड़ वाइट साथ सो करूर से ज़ाधा कवाई करने वाली है लेकिन क्या ही हजार करूर की फिकर को टच कर पाएगी इस बात पर आप लोग क्या सोचते हो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना बाकी जल्दी ही मिलते हैं अगली वीडियो में आपके अपने चैनल मोव फॉर आल में